आकाशवाणी को सुनकर भोजराज कंस व्याकुल हो गए। उनको अपने मृत्यु का भय सताने लगा। अपनी बहन का केश खींचकर वो उसको मारना चाहता था। देवकी की इस विह्वलता को देखकर वसुदेव जी ने समझाया, तुर वै जन्मवताम वीर देहेन सह जायते अद्य वा अब्द शतान्ते वा मृत्युर्वै प्रायणाम ध्रुवम। हे वीर, हे शूरवीर, मृत्यु तो एक दिन सबको आती है, आज वह हो अथवा सौ वर्ष के बाद हो। अपने बहन को मारकर क्यों पाप के भागी बनना चाहते हो? समाज में विद्रोह होगा। समझ गए, छोड़ दिया, परंतु उनके छह पुत्रों को मार दिया। सातवें पुत्र का कर्षण हो गया माता रोहिणी के गर्भ में, और आठवें संतान के रूप में भगवान साक्षात श्री कृष्ण प्रभु अवतार लेते हैं। भाद्रपद महीना, कृष्ण पक्ष, अष्टमी तिथि और रोहिणी नक्षत्र, दिन बुधवार, रवि पुष्य योग बड़ा सुंदर है। और इस बार भी यह संयोग बन रहा है। भाद्रपद महीना, कृष्ण पक्ष और अष्टमी तिथि और रोहिणी नक्षत्र की भी प्राप्ति हो रही है। दिनांक 6 सितंबर 2023 को यह जन्माष्टमी का व्रत इस बार मनाया जा रहा है, क्योंकि 7 सितंबर को आपको अष्टमी तिथि नहीं मिलेगी। मिलेगी तो रोहिणी नक्षत्र नहीं मिलेगा, क्योंकि रात्रि में भगवान का जन्म होना है, अतः रोहिणी नक्षत्र भी चाहिए। इसलिए 6 सितंबर को रात्रि में मध्य रात्रि को ग्यारह सत्तावन से लेकर बारह बजकर बयालीस मिनट तक पूजा का बड़ा सुंदर मुहूर्त है। और भगवान श्री कृष्ण के जन्मोत्सव का जो मुहूर्त है, यह संतान प्राप्ति का योग है। जिनको संतान नहीं है वो इस व्रत को करेंगे तो उन्हें संतान का योग होगा। और जो विद्यार्थी इस व्रत को करते हैं तो वो मेधावी होते हैं, उनकी प्रतिभा जो है भगवान श्री कृष्ण की जैसी धैर्य शक्ति, सहन शक्ति सब संपन्न हो जाती है। तो संयोग से 6 सितंबर को जो अष्टमी तिथि की शुरुआत है, दोपहर में तीन बजकर सैंतीस मिनट से लेकर के 7 सितंबर को दो शाम चार बजकर चौदह मिनट तक अष्टमी तिथि रहेगी। और नक्षत्र की बात करें तो रोहिणी नक्षत्र की जो शुरुआत है 6 सितंबर को सुबह नौ बीस से लेकर 7 सितंबर को दस पच्चीस तक जो है रोहिणी नक्षत्र है। अतः नक्षत्र और तिथि दोनों साथ में हो, इसलिए रात्रि 6 तारीख को रात्रि में ही भगवान श्री कृष्ण का जन्मोत्सव करना चाहिए। व्रत करने वाले भी 6 तारीख को ही व्रत करें। और जो जो है उदया तिथि को मान करके व्रत करते हैं तो वो 7 तारीख को भी व्रत कर सकेंगे। तो आप इसमें कोई भी कन्फ्यूजन में ना रहें। जन्मोत्सव तो 6 तारीख के रात्रि में ही होना चाहिए, इस, आ, इस यह एक निश्चित है। आप अपने हिसाब से देख लें। व्रत करने वाले आप 6 को भी करें, 7 को भी कर सकते हैं, तो आप व्रत भी करें। और यह श्री कृष्ण जन्मोत्सव नंद के आनंद भयो, जय जय कन्हैया लाल की, हम कहेंगे आपके यहाँ भी भगवान का आनंद स्वरूप अवतार हो तो आप भी आनंदित हो जाएंगे, आह्लादित हो जाएंगे, जीवन के सारे संकट मिट जाएंगे। बहुत बहुत शुभकामना आप सभी को।